करोना मामलू के बाद स्वास्ते मंत्राले अलर्ट हो गया है करोना और मौस्मी इंफ्लोएंजा पर केंद्र ने आज सभी राजु की एक एहम बैठक बुलाई है पिछले कल भी मन की बाद कारिक्रमी प्रधान मंत्री नरेंद्रमोदी ने कोविड के बढ़ते मामलों पर चिंता जाहिर करते हुए तेश्वासियों से एक बरफेर रहतियात बरतने की अपील की है साथियों इस समय कुछ जगों पर कोरोना भी बढ़ रहा है इसलिए आप सभी को एतियात बरतनी हैं स्वश्चता का भी ध्यान रखना है इधर प्रदेश में भी पिछले कुछ दिनों से कोरोना के मामलों में लगतार व्रधी जारी है बिते 24 घंटों में कोरोना के 15 नय मामलों की पुष्टे हुई है और इन मामलों के साथ सक्रिय मामलों की संख्या बढ़कर 415 तक पहुँच गई है हालांके इस दोरान नौ लोगों ने कोरोना से जंग भी चीती है पिछले कल कोविड संक्रमन से कांगराजले में एक महिला की मौत हुई है प्रदेश में अब तक 4195 लोगों की मौत हो चुकी है इस वीच प्रदेश सरकार ने भी कोरोना को लेकर एडवाईजरी जारी की है इस एडवाईजरी के अनुसार सभी स्वास्तेस्थानों भीड भाड़ वाले इलाकों में मास पहनने की सलहा दी गई है और इसके अलावा वरिष्ट नागरीकों को विशेश एहतियात रखने को भी कहा गया है इडवाईजरी के अनुसार सोशल डिस्टेसिंग नियमों के पालन के अलावा स्वाचता रखने की सलहा दी गई है और इसके अलावा लोगों से कोरोना की बूस्टर डोस लगाने के साथ इन्फ्लूएंजा के लक्षन होने पर चिकित्सा परामर्श के साथ कोरोना वाइरस संक्रमन की जांच करवाने के भी निर्देश दिये गए हैं। चमबा जिला में जो कोवेड की केसी से लगबग नाम मातर के थे और ऐसा भी समय आया जब कोवेड के एक पॉजिटिव पेशिट जिले में रह गया था और हमारा जो कोवेड के जो हॉस्पिटल्स हैं केर सेंटर हैं उनमें भी कोई भी पेशन नहीं था लेकिन अब दिरे चमबा जिला में भी अब कुछ समय से पॉजिटिव केसिस जो हैं वो बढ़ने लगें और पूरे आदेश में जिस तरह से कोवेड को लेके आतियात बरती जा रही है तो आफ़दा परबंदन अधी नियम में ये एक आदेश डीडियमे के तरफ से में जारी किया है तर यद कोवेड को नियंतरित कर सकते हैं इसलिए सबी लोगों को ये निरदेश भी दिये गे हैं और मेरे सबी से अन्रोध दी है तो बिना मास्के पब्लिक प्लेस में ना आएं